पानीपत के समालखा कस्बे की अनाज मंडी के आढ़ती यहाँ के विधायक और पालिका अध्यक्ष के चुनाव में बहुत अहमियत रखते हैं, पर इस बार उनके चेहरे लाल पीले हैं क्योंकि कईयों की यहाँ विकास कईयों कहना है कि यहाँ विकास नहीं हुआ। उनकी सरकार से मांग है कि अब गुजारा करना मुश्किल हो रहा है, सरकार उन्हें मंडी में दूसरा कोई काम करने की इजाजत दे।
घूमते घूमते हम समालखा की अनाज मंडी में पहुंचे और समालखा की अनाज मंडी वो जगह है जो विधायक और नगर पालिका चेयरमैन को बनाने का फैसला करने में सबसे अहम भूमिका निभाती है। कामकाज की बात करें, सरकार कहती है सब जगह बराबर विकास हो रहा है, ठीक है, सरकार में बैठे लोग कहते हैं हम कोई भेदभाव नहीं, सब जगह विकास। समालखा के विकास के बारे में क्या कहेंगे?
समालखा कोई विकास नहीं हो रहा। समालखा जैसे था उससे भी नीचे जा रहा है। जो मंडी की पोजीशन है यहाँ सारे शहर की बदहाल है। कोई यहाँ करने वाला नहीं है, देखने वाला नहीं है। सरकार का नुमाइंदा तो कोई यहाँ है नहीं। अब जो है विपक्ष का वो हमारी सुनता नहीं, तो हम किसको शिकायत करें? ऊपर शिकायत करते कोई सुनाई नहीं होती। उठान का मंडी में माल का माल पड़ा है उसका भी कोई उठान नहीं हो रहा। अपनी मर्जी मर्जी से जो चाहते हैं वो करते हैं। तो अनुशासन तो कहीं है ही नहीं। सरकार का कोई सिस्टम दिखाई दे तो हम कहेंगे भाई सरकार का बहुत अच्छा काम है।
हम ये भी कहें कि नगर पालिका का चेयरमैन BJP का है लेकिन विधायक विपक्ष का है, तालमेल नहीं आपस में, करवा नहीं सकते कुछ,
हाँ, कुछ नहीं करवा सकते, कुछ नहीं करवा सकते। एमएलए होगा, चेयरमैन इकट्ठा मिलकर चलेंगे तो काम होगा। ये भी हाँ, डबल डबल इंजन होगा।
मतलब तब डबल इंजन होगा।
अब तो सिंगल भी नहीं है। हमारा काम तो कुछ होगा ही नहीं है। जब हमारा काम होता है BJP के ठप्पा लगाते, अब हमारा मन बदलने लग जाए।
अगर BJP नु चाहे हमारी सरकार आवे तो उसके लिए इनको काम करने पड़ेंगे मंडियों के। मंडी वालों को इन्होंने बेरोज, ये अनपढ़ आदमी है मंडियों में जितने बैठे, और उस व्यापार को ये ठप करना चाहते हैं। तो ये जो इतने आदमी, इतने मजदूर, मुनीम, ये जो मालिक है, ये बेकार करना चाहती है सरकार। या तो इनको कुछ सुविधाएं दो या इनको नए रोजगार की परमिशन दो। अगर इनको बेकार करना चाहते हैं, इन्हें वोट क्यों देंगे BJP को? है? अगर मान लो आज मेरे पास पैसा नहीं रहा या मेरी स्थिति ऐसा नहीं है कि मैं उधार का काम बिजनेस करूं, तो आड़त का बिजनेस उधार का है, तो मैं क्या करूंगा? क्या दूसरा काम ये करने नहीं देंगे तो इन दुकानों का करेंगे क्या?
करीब नौ महीने पहले समालखा नगर पालिका के चुनाव हुए थे, BJP का चेयरमैन बना था, कड़ा मुकाबला था, उसके बावजूद BJP का चेयरमैन अशोक कुच्छल बने थे। लेकिन मैंने कई लोगों से बात की, इन नौ महीनों में कोई काम नहीं हुआ, मतलब नौ महीने तो जाया गए एक तरह से, आगे जो होगा देखा जाएगा, लेकिन लोगों में नाराजगी बहुत है। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ देवेंद्र कथूरिया, total न्यूज, समालखा, पानीपत।
एक और एक एक एक, एक और को कुछ।